नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Ladana construction tips में। तो आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि सरिये के अकॉर्डिंग आपके घर की Slab कितनी होनी चाहिए। जिस प्रकार का आपके घर में सरिया बंधा है उसके मुताबिक आपके घर की जो Slab हम छत की Slab डालते हैं वो कितनी होनी चाहिए। तो उससे पहले हम आपको बताते हैं, जो ये जाल बंधा हुआ है, ये इसमें ये टू वे Slab का जाल बंधा हुआ है। तो इसमें जो Slab डलनी चाहिए वो हम आपको बताते हैं। जैसे यहाँ पे अगर जो IS code है उसके मुताबिक जो चार से साढ़े चार इंची हमारी Slab होनी चाहिए। जो Slab होगी वो हमारी सिंपल जाली के अकॉर्डिंग होती है, तो जो साढ़े चार जिसमें कोई क्रैंक नहीं होती। अब यहाँ पे जो ये छत बांधी गई है इसमें ये टू वे Slab का जाल बंधा हुआ है और इसमें चारों तरफ क्रैंक है। तो इसके अकॉर्डिंग आपकी छत की Slab है जो वो कितनी होनी चाहिए वो हम आपको बताएंगे अपनी इस वीडियो में। तो वीडियो को अगर अच्छी लग रही हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो जब ये क्रैंक हम उठाते हैं तो क्रैंक ये नॉर्मली तीन से साढ़े तीन इंच क्रैंक हमारी उठ जाती है, जिसके ऊपर बाद में फिर एक्स्ट्रा डलता है। और अब यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं, ये जो क्रैंक हमने उठाई है ये साढ़े तीन इंच ये होगी है, जो प्लेट के लेवल से साढ़े तीन इंच हो गई है। तो इसके नीचे अभी एक, एक इंची का यानी पच्चीस एम एम का कवर ब्लॉक लगेगा, तो ये साढ़े चार इंच हो गई। तो जिसमें साढ़े चार इंच होगी तो इसके ऊपर भी कम से कम डेढ़ से एक से डेढ़ इंची जो casting है, जो हमारा मटेरियल होता है वो आना चाहिए। क्योंकि छत में जब हम कंसील्ड वगैरह भी लगाते हैं, जो पाइप फिटिंग करते हैं उसमें कंसील्ड लगती है, वो भी चार से साढ़े चार इंची होती है, तो उसको भी पूरे तरीके से कवर करना ज़रूरी है। तो अब ये तीन इंची साढ़े तीन इंची तो क्रैंक हो गई, तो उसके नीचे एक इंची का कवर ब्लॉक लग गया तो ये साढ़े चार इंची होगी, तो एक इंची माल तो नीचे आ गया इसके सरिये के। और इसके ऊपर भी कम से कम दो इंची, डेढ़ से दो इंची माल आना ज़रूरी है, ताकि जो हमारा सरिया है वो पूरे तरीके से कवर हो सके और जो हमारी Slab है वो प्रॉपर तरीके से डल सके। तो IS code के मुताबिक तो चार साढ़े चार इंच Slab होनी चाहिए, लेकिन जब सरिया बंद गया है, टू वे Slab का सरिया बंधा है, तो उसमें हमारी Slab कम से कम हमें साढ़े पाँच इंच तो डालनी चाहिए, ताकि सरिया हमारा प्रॉपर कवर हो सके और छत में भी कोई क्रैंक क्रैक ना आए। तो यहाँ पे साढ़े चार इंची सरिया हो गया टोटल, तो साढ़े चार इंची की कंसील्ड होगी, उसको भी कवर करना है, सरिये को भी प्रॉपर कवर करना है।
अगर हम Slab कम डालेंगे तो सरिये के नीचे जो माल है या ऊपर नीचे जो भी माल आएगा वो प्रॉपर तरीके से नहीं आएगा। तो कम से कम आपको साढ़े पाँच इंची Slab तो डालनी ही डालनी है, चाहे आप रेजिडेंशियल बना रहे हो या घर को हम कमर्शियल बना रहे हो। तो अगर उसके बाद आप बात आती है हमारे घर के लोड की, जो अगर हमारा घर frame structure पे बन रहा है तो उसके अनुसार हमारी जो Slab है वो छः इंची तो होनी चाहिए। साढ़े छः इंची नहीं डाल सकते तो कम से कम साढ़े पाँच इंची तो आपको Slab डालनी ही डालनी है, ताकि जो हमारे सरिये का भी लोड प्रॉपर तरीके से उठा सके। अगर हम चार से साढ़े चार इंची Slab डालते हैं तो उसमें जब हम छत के ऊपर कोई सामान गिराते हैं तो वो छत से पूरी आवाज़ बिल्कुल नीचे तक आती है और छत कई बार हल्की हल्की छत हिलती भी है। तो इसलिए कोशिश यही रखें कि हम चार से साढ़े चार इंची Slab ना डाल के पाँच, साढ़े पाँच इंच से छः इंच की Slab डालें। तो दोस्तों यही था आज की वीडियो में हमारा टॉपिक। तो वीडियो।